हाय स्टूडेंट, आप सभी को आपके चैनल ABPN EDUCATION में स्वागत है। और आज हम लोग पढ़ेंगे दो चर वाले रैखिक समीकरण, और यह linear equation का पार्ट टू है। जैसे कि पार्ट हम वन में क्या देखें, एक चर वाला रैखिक समीकरण, उस पर कुछ क्वेश्चन किए। लेकिन आज दो चर वाले रैखिक समीकरण में हम केवल इसको एक बार जानेंगे और इससे जो संबंधित क्वेश्चन आता है उस क्वेश्चन को बनाने के लिए केवल सीखेंगे, बाकी ज़्यादा आप लोगों को नहीं पढ़ना है, ठीक है। जो जानने के लिए है वही केवल हम आज लोग, हम सभी लोग जानेंगे और फिर इसको द एंड कर देंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। दो चर वाले रैखिक समीकरण होता क्या है, तो नाम है इसका रैखिक समीकरण, मतलब इसका घात कितना होगा, एक होगा, लेकिन इसमें चर कै गो होगा, वेरिएबल कै गो होगा, तो दो गो होगा। और इसका व्यापक रूप देखें, व्यापक रूप, तो व्यापक रूप क्या होता है, तो A X plus B X plus B Y plus C बराबर जीरो होता है। इसका व्यापक रूप देखें तो A X plus B Y plus C बराबर जीरो, जिसमें एक्स और वाई ये दोनों क्या है, तो बोलेंगे चर है, यानी कि वेरिएबल है। क्या है, वेरिएबल। लेकिन ए और बी जो है, ए और बी यह दोनों का दोनों अचर है, अर्थात कांस्टेंट है, कांस्टेंट, ठीक है। तो इसका इस रूप में दिया रहेगा। लेकिन अब जो है आपके एग्जाम में कैसा आता है क्वेश्चन, तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले जानते हैं कि आखिर किस रूप में इसका व्यापक रूप तो ये हुआ, जैसा अगर इस प्रकार से अगर कोई भी इक्वेशन दिया रहे इस प्रकार से, तो आप इसको क्या बोलेंगे कि दो चर वाले रैखिक समीकरण है, मतलब ये दोनों चर का घात कितना है, वन वन है, जिसके कारण यह रैखिक समीकरण कहलाएगा। लेकिन अगर दो दो गो जो है रैखिक समीकरण दिया रहे, five x plus two Y और प्लस नाइन बराबर जीरो, ऐसा कुछ रहे, और ये दोनों इक्वेशन को, इस दोनों समीकरण को हल करके कोई ना कोई यहाँ पे एक ऐसा वैल्यू निकालना है जो x का होगा और एक वैल्यू y का होगा। तो निकालते कैसे हैं? अगर आपको एक इक्वेशन दे दिया जाए three x plus five y बराबर यहाँ पे ग्यारह दे दिया जाए और बोला जाए कि बताओ x और y का वैल्यू क्या होगा, तो यहाँ पे हम तब तक नहीं बता सकते हैं जब तक कि यहाँ पे y का वैल्यू पता ना होना चाहिए। अगर इस दोनों में से कोई एक का वैल्यू पता रहेगा तभी हम x का वैल्यू निकाल सकते हैं, अन्यथा नहीं निकाल सकते हैं। इसके लिए अपने मन से कुछ न कुछ यहाँ वैल्यू रखना होगा कि एक रखेंगे, यहाँ पे दो रखेंगे, हल करके देखते हैं ग्यारह आता है कि नहीं। और ऐसे करते करते बहुत सारा यहाँ पे जो है हम अंक रख देंगे और एक स्थिति ऐसा आएगा जिसमें एक्स और वाई का वैल्यू रखने पर इसका पूरा सरलीकरण करने पे कितना आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा, है ना। तो ऐसे करने में काफ़ी जो है कठिन है, ठीक है, तो इसलिए हम वैसे डायरेक्ट रूप से नहीं निकाल सकते हैं। और जब नहीं निकाल सकते हैं तो यहाँ पे जो क्वेश्चन आप लोगों को बनता है कि जो इस प्रकार का इक्वेशन रहता है, दो गो इक्वेशन रहता है, यानी कि इस रूप में रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन किस रूप में रहेगा तो यहाँ पे देखिए रहेगा x प्लस बी वाई बराबर सी और d x plus E y बराबर एफ, और कहेगा कि इसमें आप बताना है कि x और y का वैल्यू क्या होगा। तो समझिएगा, इसको, इस इक्वेशन को हल करने के लिए बहुत सारा विधि है और बहुत सारा विधि जो है आगे चलकर पढ़ना है, ठीक है। तो अभी जो है हम केवल एक ही विधि जानेंगे ताकि हमसे जो क्वेश्चन है आसानी से बन जाए। और वह विधि क्या है, उस विधि को जो है हम लोग जानते हैं, यानी कि इतना को हल करने का नियम, हल करने का नियम। और इसको देखिए यहाँ पे जो ए और बी और डी जो लौक रहा है इसके जगह कोई ना कोई संख्या रहेगा, है ना। तब इसको हल करने का नियम क्या है, तो नियम नंबर फर्स्ट, सबसे पहले, सबसे पहले दोनों समीकरण को नाम देते हैं, नाम देते हैं। जैसे मान लेते हैं कोई अगर दो गो आदमी आया, मान लेते हैं हमारे क्लास में दो व्यक्ति आ गया, दो लड़का आ गया, तो उसको हम पहले पूछेंगे कि रोल नंबर देने से पहले तुम अपना नाम बताओ कि तुम्हारा नाम क्या है। तो इसको भी बनाने से पहले इसका नाम देंगे कि दोनों समीकरण का नाम क्या है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले समीकरण फर्स्ट और समीकरण सेकंड नाम देते हैं, है ना। यानी ऐसे भी लिख सकते हैं यहाँ पे कि सबसे पहले समीकरण वन और समीकरण टू नाम देते हैं, यानी समीकरण फर्स्ट तथा समीकरण सेकंड नाम देते हैं। इसको आप फर्स्ट मान ले, इसको सेकंड मान ले। उसके बाद क्या करते हैं, दूसरा नंबर समझिए। उसके बाद उसके बाद y के गुणांक, y के गुणांक मतलब कोफिशिएंट को समान करने के लिए समान कर, करते हैं, समान करते हैं। और समान करने के लिए हम ये दोनों y के जो कोफिशिएंट है उसका एलसीएम निकालते हैं। और जब समान कर देंगे तो उसके बाद क्या होगा, तीसरा नियम यहाँ पे समझिए। उसके बाद उसके बाद y के y के चिन्ह समान रहने पर समान रहने पर दोनों समीकरण को घटाते हैं, दोनों समीकरण को घटाते हैं, लेकिन चिन्ह असमान हो, चिन्ह क्या हो, असमान, चिन्ह असमान हो तो दोनों समीकरण को जोड़ते हैं, दोनों समीकरण को जोड़ते हैं। ऐसा करने के बाद फिर क्या करेंगे जी, तो चौथा नंबर जानिए। उसके बाद x का मान प्राप्त होता है, होता है तो उसे समीकरण फर्स्ट या सेकेंड में रखने से y का मान मिलता है, y का मान मिलता है। देखिए इतना नियम जो है आपको केवल जो है ध्यान में रखना है कि जब इस प्रकार की इक्वेशन को हल करने के लिए अगर कहे तो सबसे पहले समीकरण फर्स्ट और समीकरण सेकंड नाम देते हैं। नाम देने के बाद क्या करेंगे, उसके बाद y के गुणांक को समान करते हैं, यानी कि y के गुणांक अलग-अलग रहेगा। आप x के गुणांक को भी समान करके बना सकते हैं, लेकिन हम एक मेथड जो बता रहे हैं उसको पे आप केवल ध्यान दें। फिर जब आप सीख जाएंगे तो आप किसी भी तरह से इसको हल कर सकते हैं। तो उसके बाद y के गुणांक को समान करते हैं।
उसके बाद y के चिन्ह समान रहने पर, यानी y के चिन्ह समान रहने पर जो है घटाते हैं, लेकिन y के चिन्ह अगर अलग अलग रहेगा तो दोनों समीकरण को जोड़ते हैं। उसके बाद x का मान प्राप्त होता है, जोड़ते हैं तो जोड़ने पर x का वैल्यू प्राप्त होता है और उस x का वैल्यू को समीकरण फर्स्ट या सेकंड में रखने पर y का मान प्राप्त हो जाता है। इस प्रकार अभिष्ट उत्तर हो जाता है x बराबर उतना, y बराबर इतना। ठीक है, अब चलिए यहाँ पे जो एक क्वेश्चन लेकर हम समझाने की कोशिश करते हैं, आप लोग ध्यान दीजिए। यहाँ देखिए, जैसे हम एक क्वेश्चन ले लिए, x प्लस वाई बराबर नौ, x माइनस वाई बराबर दो, तो x तथा y का मान निकाले, x तथा y का मान निकाले। देखिए ये जो है आपको डायरेक्ट रूप से नहीं कहीं पढ़ना है आपके सिलेबस में, लेकिन मैथ में इसका कहीं कहीं यूज हो जाता है, जैसे कि आप लोग जानते भी होंगे। इसीलिए जो है इस प्रकार के समीकरण को हल करने के लिए आज नियम बता रहे हैं। तो इसका नियम क्या है कि सबसे पहले इसको नाम देंगे, और नाम को चीज देंगे तो इसको समीकरण फर्स्ट और इसको समीकरण सेकंड नाम देंगे। नाम देने के बाद y के गुणांक को समान करते हैं, तो y के गुणांक यहाँ पे वन है, यहाँ भी वन है, पहले ही से दोनों समान है। और जब पहले से दोनों समान है तब हम दोनों के चिन्ह को देखते हैं। तो चिन्ह एगो के प्लस एगो के माइनस, अगर दोनों का चिन्ह असमान हो, असमान मतलब एक का चिन्ह प्लस तो एक का माइनस। तो यहाँ पे देखिए y का चिन्ह अगर प्लस है लेकिन इसमें y का चिन्ह माइनस है, तो असमान चिन्ह रहने पर दोनों समीकरण को जोड़ते हैं, यानी कि यहाँ डायरेक्ट बोलेंगे समीकरण फर्स्ट प्लस समीकरण सेकंड से, मतलब दोनों समीकरण को क्या करेंगे भाई, जोड़ेंगे। X प्लस वाई बराबर नौ और x माइनस वाई बराबर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। ठीक है, अब जोड़ेंगे तो देखिए तो y एगो प्लस में एगो माइनस में, तो दोनों क्या हो गया, कट गया, और x और x कितना हो गया, टू एक्स बराबर नौ और दो ग्यारह हो गया, है ना। अब x का वैल्यू हम निकालेंगे, x का वैल्यू तो क्या होगा, दो यानी गुना में तो इधर आएगा तो भागा में, यानी ग्यारह बाई टू यानी साढ़े पाँच हो गया, पाँच दशमलव पाँच एक्स का वैल्यू आ गया। अब फिर नियम क्या पढ़े हैं कि x का मान को समीकरण फर्स्ट में या सेकंड में रखने से समीकरण भलो सॉरी y का मान प्राप्त हो जाता है। तो यहाँ पे x का वैल्यू पाँच दशमलव पाँच आया है, तो लिखेंगे x का मान समीकरण फर्स्ट में रखने पर, हमको फर्स्ट में रखने का मन किया, फर्स्ट में रख दे रहे हैं, फर्स्ट में रखने पर तो रखिए। फर्स्ट क्या है, x प्लस वाई बराबर नौ। कहेंगे अरे x तो हटो, इसके जगह साढ़े पाँच होगा, तो y बराबर कितना हो जाएगा, नौ माइनस साढ़े पाँच यानी कि कितना हो जाएगा, साढ़े चार हो जाएगा, है ना, साढ़े चार। और इस प्रकार से साढ़े चार नहीं, यहाँ पे कितना हो जाएगा, साढ़े तीन हो जाएगा। नौ में से साढ़े पाँच गया कितना, साढ़े तीन, और साढ़े तीन मतलब तीन दशमलव पाँच। इस प्रकार अभिष्ट उत्तर, अभिष्ट उत्तर x बराबर साढ़े पाँच और y बराबर साढ़े तीन आ गया, और यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से इस समीकरण को हल किए। आप लोग जो है पहले याद इसको रखते होंगे कि x का वैल्यू निकालना है तो दोनों के जोड़ के दूसरे भागा मार दीजिए, y का वैल्यू निकालना है दोनों के घटा के दूसरे भागा मार दीजिए। देखिए उसका मेन जो जड़ है वो क्या है वो आज आप लोगों के बता दिए, लेकिन कुछ ऐसा ही इक्वेशन नहीं, कुछ और भी जटिल इक्वेशन आ जाते हैं। चलिए उसको देखते हैं आखिर उसको हल कैसे करेंगे। तो समझिएगा यहाँ पे, और क्वेश्चन हम कुछ इस प्रकार से दे रहे हैं कि x माइनस चाहे x प्लस टू वाई बराबर x प्लस टू वाई बराबर सात, और x चाहे यहाँ दे दिए टू एक्स माइनस वाई बराबर चार। तो कह रहा है कि x तथा y बराबर व्हाट, है ना, ऐसा कुछ क्वेश्चन कह रहा है। तो यहाँ पे आप लोग समझेंगे, सबसे पहले इस प्रकार के इक्वेशन को हल करने के लिए हमें नाम देना होगा, और नाम क्या देंगे, इसको समीकरण फर्स्ट, इसको समीकरण सेकंड नाम देंगे, है ना। हम नाम दे दिए तो y के गुणांक देखेंगे, तो y के गुणांक इसमें दो है, इसमें y के गुणांक एक है। तो कहता है नियम कि y के गुणांक को समान करेंगे। तो y के गुणांक को जब समान करेंगे तो उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए जो है ये दो और एक का एलसीएम लेंगे। तो दो और एक का एलसीएम दो ही होगा, मतलब इस समीकरण में हमको दो से गुना करना होगा, और इस समीकरण में हमें कितना से गुना करना होगा, एक से गुना करेंगे चाहे नहीं भी करेंगे, क्योंकि यहाँ दो तो पहले से है ही है। तो इसलिए लिखेंगे समीकरण, फर्स्ट गुना वन और समीकरण सेकंड गुना दो, सेकंड में दो से गुना करेंगे, लेकिन बताइए इसको जोड़ेंगे कि घटावेंगे, तो इसका चिन्ह प्लस, इसका चिन्ह माइनस, तो एक का चिन्ह प्लस रहे, एक का चिन्ह माइनस, तो हम क्या करते हैं, जोड़ते हैं। तो आप पहले लिखिए समीकरण फर्स्ट में वन से गुना करके, तो वन से गुना करेंगे तो कोई परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन इसमें दो से गुना करना है तो दो दूनी चार एक्स और दो में वाई से गुना करेंगे माइनस टू वाई और चार दूनी आठ हो जाएगा। जोड़ दीजिए, टू वाई प्लस में टू वाई माइनस में कट गया, एक्स और फोर एक्स फाइव एक्स हो गया, बराबर आठ सात पंद्रह। तो यहाँ से ही काट दीजिए, पाँच तिया पंद्रह, तो एक्स बराबर कितना आ गया, थ्री आ गया। ठीक है, अब एक्स का मान जैसी प्राप्त होगा तो इस समीकरण फर्स्ट और सेकंड दोनों में से कोई में रख देंगे तो y का वैल्यू मिल जाएगा। तो कहेंगे समीकरण फर्स्ट में x का मान रखने पर, x का मान रखने पर, तो समीकरण फर्स्ट में x का मान रखिए, समीकरण फर्स्ट को बुलाइए x प्लस टू वाई बराबर सात, कहेंगे x का वैल्यू कितना है तीन, कहेंगे अरे x तू हटो, इसके जगह थ्री भराएगा। अब तो सिंपल हो गया, एक चर वाले रैखिक समीकरण, तो टू वाई बराबर कितना हो जाएगा सात, और तीन को इधर बुलाएंगे तो माइनस तीन, सात में से तीन गया चार, है ना, तो दो दूनी चार और y बराबर कितना आ गया दो। इसलिए हम यहाँ पे क्या लिखेंगे भाई, अभीष्ट उत्तर, अभीष्ट उत्तर x बराबर तीन y बराबर दो, यही उत्तर हो गया। ठीक है, तो आप यहाँ पे इसको समझ गए होंगे। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि वह कैसा है, उसको थोड़ा सा और हम थोड़ा सा लेवल को बढ़ाते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए क्वेश्चन यहाँ पे है x प्लस चाहे five x two x plus five y बराबर दस। ठीक है, टू एक्स प्लस फाइव वाई बराबर यहाँ पे दे दे रहे हैं बारह। ठीक है, और five x minus two y बराबर एक, तो x तथा y का मान निकाले।
क्वेश्चन ऐसा हम दे दिए, ठीक है, कि two x plus five y बराबर बारह, five x minus two y बराबर वन, तो एक्स और वाई का मान निकाले। तो सबसे पहले इसको हम हल करने के लिए इसका नाम देंगे, और नाम क्या देंगे, समीकरण फर्स्ट और समीकरण सेकेंड। अब y के गुणांक को सेम करेंगे तो y के गुणांक एगो में पाँच है, एगो में दो है, समान है नहीं, तो समान करने के लिए पाँच और दो का एलसीएम निकालते हैं, तब पाँच और दो का एलसीएम कितना हो जाएगा, दस, है ना। तो दस जब हो गया भाई, तब फिर से समझिए, यहाँ पे इसको दस बनाने के लिए समीकरण दो में पाँच से गुना करना होगा, और यहाँ पे पाँच है तो दस बनाने के लिए दो से गुना करना होगा। तो लिखेंगे समीकरण फर्स्ट में दो से गुना करने पर और समीकरण सेकंड में कितना से, पाँच से गुना करने पर। लेकिन अब बात यहाँ पे आती है कि जोड़ेंगे कि घटाएंगे, दोनों का चिन्ह अलग अलग है तो इसको जोड़ेंगे, ठीक है। अब करिए, दो से गुना करिए, दो दूनी चार एक्स प्लस पाँच दूनी दस वाई बराबर बारह दूनी चौबीस, पाँच से गुना करिए, पच पचे पच्चीस एक्स, पाँच दूनी माइनस दस वाई, पाँच का पाँच। अब देखिए दस वाई प्लस में माइनस में कट गया, पच्चीस चार उनतीस एक्स बराबर चौबीस पाँच कितना हो गया, तो चौबीस पाँच उनतीस हो गया, उनतीस का उनतीस एक्स बराबर वन। अब इस एक्स का मान को, एक्स का मान समीकरण फर्स्ट में रखने पर, फर्स्ट में रखने पर, फर्स्ट में रख दीजिए, two x plus five y बराबर बारह है, कहेंगे अरे एक्स हटो, इसके जगह वन आ गया है, देखो वहाँ, तो फाइव वाई बराबर कितना होगा, बारह, दो को हेने बुला दीजिए तो माइनस दो, फाइव वाई बराबर दस, पाँच दूनी दस, वाई बराबर दो, तो इसीलिए अभीष्ट उत्तर, अभीष्ट उत्तर x बराबर वन, वाई बराबर दो, ये क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। एक क्वेश्चन और लेते हैं कि घटाने वाला, ठीक है, क्योंकि घटाने वाला भी आप लोग सोच रहे होंगे कि सर आप तो बोले कि सेम चिन्ह रहेगा तो घटाएंगे, लेकिन वैसा क्वेश्चन ही नहीं दे रहे हैं। चलिए उस क्वेश्चन को भी देखते हैं, ठीक है। तो एक क्वेश्चन देख लीजिए जो कि लास्ट क्वेश्चन होगा। जैसे यहाँ पे दे दिए three x plus two y बराबर तेरह और दे दिए two y plus five, two x plus five y बराबर सोलह। तो x तथा y का मान निकाले। चलिए यहाँ पे समझने पे जो है ध्यान दें। सबसे पहले इस समीकरण को मान लेंगे, नाम देंगे समीकरण फर्स्ट और समीकरण सेकंड, है ना। अब चलिए समीकरण फर्स्ट और सेकंड नाम दे दिए तो कहता है कि y के गुणांक को सेम करो जी, तो y के गुणांक की पाँच है, दो है, क्या समान है? नहीं, नहीं है तो इसका एलसीएम निकालेंगे, पाँच है दो का एलसीएम दस, तो इसको दस बनाने के लिए दो से गुना, इसको दस बनाने के लिए पाँच से गुना, तो और दोनों का चिन्ह समान है तो घटाएंगे, यानी लिखेंगे समीकरण फर्स्ट गुना पाँच और समीकरण सेकंड गुना दो से, लेकिन कोची करेंगे बीच में घटाव का चिन्ह लिखेंगे, है ना। अब गुना कर दीजिए पाँच से, पाँच तिया पंद्रह एक्स प्लस पाँच दूनी दस वाई बराबर तेरह पचे पैंसठ, और दो से गुना करेंगे दो दूनी चार एक्स, पाँच दूनी दस वाई बराबर सोलह दूनी बत्तीस। अब घटाएंगे इसको तो चिन्ह क्या करेंगे, चेंज, दस वाई प्लस में एगो माइनस में कट गया, पंद्रह में से चार गया ग्यारह एक्स बराबर पैंसठ में से बत्तीस गया कितना, तो लगता है कि तैतीस हो जाएगा। तो ग्यारह तिया तैतीस, एक्स बराबर कितना आ गया तीन। आप कहेंगे एक्स का मान समीकरण फर्स्ट में रखने पर, आप सेकंड में भी रख सकते हैं, है ना। फर्स्ट कितना है three x plus two y बराबर तेरह, कहेंगे अरे एक्स तू हटो, इसके जगह तीन आएगा, तो टू वाई बराबर तेरह और तीन तिहाई नौ को इधर बुलाएंगे, तो टू वाई बराबर तेरह में से नौ गया, नौ चार तेरह, चार दो दूनी चार, वाई बराबर कितना आ गया दो। इसलिए हम कहेंगे अभीष्ट उत्तर, अभीष्ट उत्तर x बराबर तीन वाई बराबर दो, करेक्ट आंसर हो गया। तो यहाँ पे आप लोग सीख गए होंगे, तो हम उम्मीद करते हैं कि इस टाइप का जो भी क्वेश्चन आएगा आप उसको बना लेंगे। और इसी के साथ हम अब वीडियो को एंड करेंगे और फिर अगले वीडियो में हम कुछ नए अध्याय के साथ मिलेंगे, और वो है क्या आप सिलेबस में देख लेंगे, लगता है कि शायद अनुपात समानुपात है, तो उसको हम लेकर अगले क्लास में मिलेंगे। और अभी के लिए इतना ही, thank you, धन्यवाद।